Hey what's up traders, welcome back to the channel. इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं दोस्तों हमेशा की तरह bitcoin के बारे में। इंटरनेशनल मार्केट से जो मुझे LATEST UPDATE मिली वो आपके साथ मैं शेयर करने वाला हूं। इसके अलावा हमारे घरेलू मार्केट में यानी कि इंडियन crypto मार्केट से जो LATEST UPDATE आई है वो इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो अब जल्दी से वीडियो को शुरू कर लेते हैं। अभी जब मैं इस वीडियो को बना रहा हूं bitcoin की प्राइस चल रही है करंटली 44,100 200 के आसपास। कल जैसा हमने डिस्कस करा था कि 43,000 का एक बार हमें कंफर्मेशन मिल जाए कि भैया ये ब्रेकआउट हो चुका है, इजीली हम bitcoin को 45,000 की तरफ मूव करते हुए देखेंगे। लेकिन अभी भी आप देख सकते हो कि ये जो दो हमारे माइनर रेजिस्टेंस लेवल थे, एक तो 43,900 और दूसरा 44,400, यहां से अभी बीटीसी को एक थोड़ा बहुत रेजिस्टेंस मिल रहा है। और अगर आपको याद हो इस वाले चार्ट पैटर्न के बारे में, ये जो बड़ा सा ट्रायंगल बन रहा था इसके अंदर अभी भी देखो बीटीसी अच्छी तरीके से मूव कर रहा है। साथ ही यहां पर अगर मैं एक ट्रेंड लाइन और ड्रॉ करूं तो यहां पर आप देख सकते हो कि क्लियर कट अभी हमें एक राइजिंग वेज बनता हुआ दिख रहा है, जो कि मैंने आपके साथ टेलीग्राम पर भी शेयर कर दिया था। अगर आप मेरे टेलीग्राम पर जुड़े हो, यहाँ पर आप देख सकते हो, मैं थोड़ा सा क्लियर इसको बता देता हूँ। ये वाला राइजिंग वेज था, तो देखो एक तो राइजिंग वेज चैनल बन रहा है और अभी जो 44,100 200 का एरिया है ये भी एक क्रिटिकल लेवल है। और चूंकि अगर आप आरएसआई को भी देखोगे तो आरएसआई भी हमें थोड़ा ओवरबोट की तरफ जाती हुई दिख रही है, तो यहाँ पर थोड़ी सी एक अलार्मिंग सिचुएशन बन रही है। साथ ही अगर आपको याद हो टेलीग्राम पर हमने एक UPDATE और आपके साथ शेयर करी थी कि लगभग 3 बिलियन की वर्थ के बीटीसी की आज एक्सपायरी होने वाली है। क्वार्टर एक्सपायरी की डेट है, फ्राइडे है आज, तो इसके लिए आप थोड़ा सा तैयार रहना कि भैया क्वार्टरली एक्सपायरी होने वाली है, तो मार्केट में थोड़ा सा इसका इंपैक्ट भी देखने को मिल सकता है। ओके, तो यहां पर क्या करना चाहिए अभी हमें हमें थोड़ा सा वेट करना चाहिए, क्योंकि अगर मान लो इसका यहां से ब्रेकडाउन हमें देखने को मिल गया कुछ इस तरीके से, तब तो हम नीचे की तरफ मूव करेंगे, वरना क्या होगा, कई बार क्या होता है राइजिंग वेज भी इनवैलिडेट हो जाते हैं। और जैसा मैंने आपके साथ टेलीग्राम पर शेयर करा था कि भैया अभी जो है बुल्स को कोई फर्क नहीं पड़ रहा है, ना तो इनफ्लो का ना ही और किसी पैटर्न का, बिकॉज मार्केट जो है अभी काफी अच्छे तरीके से बुलिश होता हुआ हमें दिख रहा है। और यहाँ पर एक UPDATE मैंने आपके साथ शेयर करी थी कि ऑन चेन डेटा शो कर रहा है कि जो टेरा लूना फाउंडेशन है वो कंटिन्यू bitcoin की बाइंग कर रहा है, ठीक है, bitcoin का स्टेक कर रहा है, तो जो मैंने आपके साथ टेलीग्राम पर पहले ही शेयर कर दिया। तो इसलिए बार बार कह रहा हूं कि अब तक आपने हमारे ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया, मस्ट इसको ज्वाइन करना चाहिए। यहां पर हर एक ट्रेडर के लिए इंपॉर्टेंट से इंपॉर्टेंट UPDATE बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिलती है। ये सारी चीजें आपको पेड चैनल्स में मिलती है जो आप कुछ डॉलर दे के ज्वाइन करते हो, यहां पर आपको फ्री ऑफ कॉस्ट ये चीजें देखने को मिल जाती है। तो लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जल्द से जल्द आपको इसको ज्वाइन करना है। तो ये bitcoin की UPDATE हो गई। इसके अलावा अगर हम बात करें मार्केट की कुछ इंपॉर्टेंट UPDATE की, इंटरनेशनल मार्केट से जो UPDATES हमें देखने को मिली है कि Russian is considering selling its oil and gas for bitcoin as sanction. जैसा हमें कुछ दिनों पहले देखने को मिला था कि रशिया पर जो वेस्टर्न कंट्रीज है वो अभी काफी सैंक्शन लगा रखी है। इसके अलावा जो अदर बड़ी कंट्रीज है वो भी इसके ऊपर सैंक्शन लगा सकती है। तो अभी रशिया क्या कर रहा है कि रशिया लगभग 30% वेस्टर्न कंट्रीज को या फिर कह सकता हूं यूरोपियन कंट्रीज को तेल की सप्लाई करता है। तो रशिया अभी क्या करने जा रहा है कि उसकी जो तेल और गैस की सप्लाई है वो bitcoin के अंदर वो सेल करेगा, यानी कि bitcoin के पेमेंट को वो एक्सेप्ट कर सकता है। ऐसी अपडेट्स हमें देखने को मिल रही है। यहाँ पर दूसरी अपडेट की बात करें तो वो भी वही आई है कि Russian energy chief says it would accept bitcoin for oil and gases. तो अगर bitcoin को वो एक्सेप्ट करेंगे तो इससे क्या होगा, bitcoin की एक्सेप्टेंस बढ़ेगी, जिससे कि मार्केट में हमें अच्छी वॉल्यूम आती हुई दिख जाएगी। ओके, नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो ये इससे रिलेटेड ही है कि जैसा देखने को मिल रहा है कि रशिया जो है वो वेस्टर्न कंट्रीज से bitcoin में पेमेंट एक्सेप्ट कर सकती है। तो अभी एक और अपडेट हमें देखने को मिली है कि Bank of England form new crypto regulation approach, यानी कि बैंक ऑफ जो इंग्लैंड है, सेंट्रल बैंक ऑफ इंग्लैंड जो है वो जल्द ही crypto रेगुलेशन का एक फ्रेमवर्क ला सकता है for new class of asset. तो देखने को मिल ही रहा है कि जहां रशिया पेमेंट एक्सेप्ट कर रहा है bitcoin का, तो वहां ब्रिटेन जो है वो रेगुलेशन के ऊपर काम कर रहा है। तो ये मार्केट से पॉजिटिव हमें अपडेट देखने को मिली। इसके अलावा अगर हम बात करें हमारे इंडियन crypto bill के बारे में, तो कल एक अपडेट हमें देखने को मिली थी कि अभी क्या कर रही है गवर्नमेंट कि जो उन्होंने crypto के रूल बनाए थे उनमें वो चेंजेस ला रही है, जिनको हम अमेंडमेंट कहते हैं। ये जो फाइनेंस बिल में अमेंडमेंट किया गया था, यानी कि जो संशोधित बिल पार्लियामेंट में जो पेश किया गया था, उससे हमें साफ देखने को मिल रहा है कि इंडिया में टाइट crypto टैक्सेशन आने वाली है। इस AMENDMENT BILL में क्या था कि एक अदर वर्ड था, उसको हटाने की बात की जा रही है। आप में से काफी लोग हिंदी ऑडियंस है, इसलिए आप अच्छे से समझ पाए, इसलिए मैं हिंदी अपडेट आपके साथ शेयर करना चाहूंगा कि cryptocurrency को लेकर सख्त हुई सरकार, टैक्स में होंगे बड़े बदलाव। मंत्रालय ने लोकसभा सदस्यों को वित्त विधेयक 2022 की जो प्रतियां दी थी उसमें डिजिटल एसेट से लाभ के साथ नुकसान की भरपाई से संबंधित खंड से अन्य यानी कि अदर वर्ड को हटाने का प्रस्ताव किया गया है। इससे हमें क्या समझ में आ रहा है? इससे हमें यह समझ में आ रहा है कि भैया सरकार को सिर्फ हमारे प्रॉफिट से मतलब है, मतलब अगर हमारा कुछ लॉस होता है तो उसके हम जिम्मेदार हैं, लेकिन अगर हम कुछ प्रॉफिट कमाते हैं तो इसका हमें टैक्स देना पड़ेगा सरकार को। यहां तक कि जीएसटी लगने तक की बात अभी हमें देखने को मिल रही है कि सरकार जल्द ही crypto के ऊपर जीएसटी भी लगा सकती है। हालांकि अभी जो एक्सचेंजेस है वो 18% जीएसटी पे करते हैं, लेकिन कुछ कुछ अपडेट्स में हमें यह भी देखने को मिल रहा है कि 28% तक जीएसटी सरकार लगा सकती है, ठीक है। लेकिन अभी कोई क्लियर अपडेट नहीं आई है। ऐसी है जो अपडेट है उससे हमें इतना भी श्योर नहीं हो जाना है कि भैया 28% ही जीएसटी लगी, लेकिन कोई क्लियर अपडेट आती है, ऑथेंटिक अपडेट आती है तो जरूर से मैं आपके साथ टेलीग्राम पर वो पहले ही शेयर करूंगा। इसलिए टेलीग्राम को मस्ट ज्वाइन कर लेना भैया। बार बार आपसे एक ही बात मैं दोहराता रहता हूं, लेकिन काफी लोग फिर भी नहीं ज्वाइन करते। ओके, सो दूसरे अपडेट की तरफ बढ़े तो एक अपडेट ये भी है कि बैंकों और crypto एक्सचेंजों से मांगी जा सकती है सौदे की सूचना, यानी कि आपने जो ट्रांजैक्शन किया है उसकी डिटेल crypto एक्सचेंज सरकार को दे सकते हैं, या फिर बैंक जो है वो भी दे सकती है सरकार को इस पूरी ट्रांजैक्शन की डिटेल। एक अप्रैल से पूंजीगत लाभ पर देना होगा टैक्स, यानी कि जो भी एक अप्रैल से आप प्रॉफिट कमाओगे उस पर आपको टैक्स लगेगा, ये तो आपको पहले ही पता चल चुका है। लेकिन थोड़ी सी चिंताजनक बात यह कि जो आपने पुराना ट्रांजेक्शन किया था अगर उस पर भी सरकार टैक्स लेने लगेगी तो वो कुछ ज्यादा ही टैक्स हो जाएगा, ठीक है। और हमें एक अपडेट भी देखने को मिली थी, जो सीबीडीटी चेयरपर्सन है उन्होंने ये कहा था कि 2021 में भी जो आपने ट्रांजेक्शन करिए उस पर भी शायद आपको, शायद वर्ड का उसमें यूज किया गया था कि उस पर भी CRYpto TAX लगाया जा सकता है, ठीक है। लेकिन जो हायर टैक्स स्लैब के अंदर आते हैं, यानी कि 30% टैक्स स्लैब के अंदर आते हैं, तो उनको कोई डरने की बात नहीं है। मैं भी टैक्स भर रहा हूं, मैं भी टैक्स भरता हूं और हमेशा भरता रहूंगा, तो कोई इतने घबराने वाली बात नहीं है, ठीक है। और लेकिन नेगेटिव UPDATE ये उनके लिए जो बेचारे बहुत कम प्रॉफिट कमाते हैं या फिर टैक्स स्लैब के अंदर नहीं आते, फिर भी उनको टैक्स देना पड़ेगा। नेक्स्ट UPDATE की बात करें तो देख सकते हो कि आईपीएल जो 2022 में होने वाला है उसमें भी आपको crypto एक्सचेंजेस के एडवर्टाइजमेंट नहीं देखने को मिलेंगे। इसके अलावा अभी एक और UPDATE मुझे देखने को मिली कि मुंबई में नया फरमान अभी जारी हो चुका है कि cryptocurrency में मिला पेमेंट तो देना होगा जीएसटी, मुश्किल में व्यापारी। क्या है कि मुंबई में काफ़ी ग्राफिक डिजाइनर से, डेवलपर से, तो वो अपने इंटरनेशनल क्लाइंट से अभी crypto में पेमेंट एक्सेप्ट कर रहे हैं, यूएसडीटी में, ईथर में, इनमें वो अभी पेमेंट एक्सेप्ट कर रहे हैं। तो मुंबई में एक नया फरमान जारी हो गया है कि अगर आप कोई भी crypto में पेमेंट एक्सेप्ट करोगे तो उस पर आपको जीएसटी पे करना पड़ेगा, जिससे कि अभी जो ट्रेडर्स है, जो व्यापारी हैं, वो थोड़े से परेशान है, ठीक है। तो अभी जीएसटी वाली जो अपडेट्स है वो भी हमें देखने को मिल रही है। और निखिल कामत जी जो कि जाने माने टैक्स एक्सपर्ट है, उन्होंने भी कहा है कि भले ही डायरेक्ट टैक्स के नियम सरल है और इन पर 30% टैक्स लागू होगा, लेकिन जीएसटी के रूप में एक नई मुश्किल पैदा हो गई है। इसके अलावा अगर मैं मेरी पर्सनल बात आपसे शेयर करूं तो मेरे जो टैक्स एक्सपर्ट है, जो मेरे सीए है, वो भी मुझे एक ही बात कह रहे हैं कि अभी कुछ भी क्लियर नहीं है, काफ़ी कंफ्यूजन सभी सीए को है और जब तक कोई क्लियर हमें बिल देखने को नहीं मिलेगा कोई भी सीए आपको सही तरीके से सलाह नहीं दे पाएगा, ठीक है। तो एक बार कुछ क्लियर UPDATE आ जाए फिर मैं आपको वो टेलीग्राम पर शेयर कर दूंगा। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा और अगर आपकी जो भी राय है, जो भी आपके सुझाव है, जो भी आप इस बिल के बारे में कहना चाहते हो वो आप जरूर से कमेंट बॉक्स में कह सकते हो। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो वीडियो पसंद आया हो तो डेफिनेटली वीडियो को लाइक करना है, चैनल आप ही के काम का है तो चैनल को भी सब्सक्राइब करके रख लेना है। मिलते हैं जल्दी नई UPDATE के साथ। टिल then जय हिंद, जय भारत।